आशा करता हूँ, आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं रिनाम अचिद्धान तक नहीं हो, तरी स्टड़ी आइक्यो पर आपको बहुत दोस्त वह थे, किस तरीके से साइंटेस्ट इस स्पेस पे रहे के एलिफेंट्स को काउंट कर रहे है, गजराज जय हो, क्या बात है, दे लेकिन हाथियों की पोचिंग होती है, इनके दांत बहुत महंगे बिखते हैं, इनको मारा जाता है, इनका शिकार किया जाता है, दोस्तों, इस वेरी वेरी अनफॉर्चुनेट, तो किस तरीके से साइंटेस्ट, इलिफेंट्स को स्पेस से काउंट करें, बड़ा इंपॉर जरूर लिख दूँगा, तो रिपब्लिक डेसेल हमारी चैलू है, आई-बी की टेस सीरीस हमने लॉंच की, आप जरूर इसको अवेल करें, इंस्टा पे मैं आगयो, आप मुझे यहां पे जरूर फॉलो करें, नेक्स्ट मन्त मैं ट्रावल करने वाला हूं, दोस्तों, अच सैटलाइट उपर से सब कुछ दिखा देगी, कि कब कितने एलिफेंट्स हैं, या जो भी काम है यार, कब वेदर खराब होने बाला है, तो सैटलाइट्स अर वेरी वेरी इंपोर्टेंट, तो वाइल्ड लाइफ इस्पिशीस को पहली बार डेटेक्ट जो है वो किया गया, इंक्लूडिंग आफरिकन इलिफेंट्स, देखो, अगर हम इलिफेंट्स की बात करें, आपको पता ही है, जो हाती है, हमारे आतो हाती पुझनी है, भगवान गनेश, हम उनकी पूझा करते हैं, हिंदुईजम में नेचर को भगवान माना गया है, शानदार, मतलब जब मैं इतनी सारी किताबे पढ़ता हूँ, धान में गरंत पढ़ता हूँ, तो मुझे एक चीज उसका अगर कंक्लूजन है कि आप नेचर की पूझा करो, नेचर विल पे यू बैक, सिंपल, तो यहाँ पे मतलब यही है, अब इलिफेंट्स जो है, दे आर एंडेंजर्ड, क्या आ समात्रन और श्री-लंकन, यह तीन जगा आपको मिलेगे, 20,000-40,000 के बीच में एशियन इलफेंट्स की पॉपलेशन होगी, जिसमें अकेले 28,000 भारत में हैं, करनाटा को में सबसे जदा 25% मिलते हैं, इलफेंट्स कॉरिडोर भी बनाने की कई बार बात की गई है, क्या है न इलफेंट्स जो है, they are actually vulnerable, जिकिये, एशियन इलफेंट्स are endangered, मतलब उन पे बहुत जादा खतरा है, इसलिए हम उनको बहुत प्रोटेक्ट करते हैं, लेकिन आफ्रिकन इलफेंट्स जिनकी पॉपलेशन 4,000,000 है, they are vulnerable, समझ गये, तो इसलिए इलफेंट्स को, IUCN की Red List बता which are roaming around the earth, जो हमको बहुत अच्छा लगता है जब हाथी घुदर जाता है, हाथी बड़े प्यारे होते हैं, बड़े क्यूट होते हैं, and they are very human friendly, तो इसलिए इलफेंट्स are important, आब इनको count करने के लिए में स्पेस टेखनोलोजी का यूज़ कर रहे हैं, साटलाइट का आप सकते हैं कि जो team of researchers है, from the University of Oxford Wildlife Conservation Research Unit, and Machine Learning Research Group, इन्होंने South Africa में elephants को detect कर लिया, artificial intelligence से, और इतनी गजब की accuracy, इतनी गजब की accuracy कि क्या बता है, ये जो वर्क है, remote sensing in ecology and conservation journal में छपा है, अब यहाँ पे, African elephant जो आपको बता है, पोचिंग होती है, retaliatory killing होती है, crop raiding, अलब crop raiding की में बहुत जादा होता है, कि वहाँ पर elephant से जो है, वो खेतों में आ जाता है, तो उनको भगाने के लिए पटा के फोलते हैं, बहुत जाता है, तो उनको भगाने के लिए पटा के फोले जाते हैं, बढ़ा उनको मतलब अच्छा treatment नहीं है, ठीक है, तो इसको कहते है, retaliatory killing, अगर हाती जो है, गलती से आपके human यहाँ पे village में आ गए, या इंसानी बस्ती में आ गए, तो बेटा बस उनके तो फिर band बजानी है, और habitat fragmentation भी हो रहा है, धीमे धीमें जंगलों के, जंगल को काटते जारे जा हाती रहते हैं, तो इसी लिए ये सारी important problems है, और African elephants इससे ब युद्ध का नतीजा बजल देते थे, और ये सब ने ही उस किया है, तो एक समय पे भारत में लाखो लाखो elephants हुआ करते थे, और जैसा कि मैंने बता है, human friendly इसलिए इनको train करना ज्यादा असान होता है, लेकिन इसकी condition, जैसे अब circus की बात करें, आप तो खेर circus बंदी हो गया जू, then you must give them proper environment, पट यह होता नहीं, so क्या है कि यहाँ पे की species को conserve करने के लिए it is very important for scientists to track elephants, सही बात है, वरना तो वलना river खताम हो जाएंगी, करते रोजो करना है, हमको पता होने चाहें कितने, आज हमारे जंगल में माल लो की 100 elephant है, ठीक है, तो एक साल बात यह आंकडा जैसे miss allocation of conservation resources होता है, माल लोगार हमको पता चला, अगर जंगल में 100 elephants है, और हमको यह पता चला कि 70-75, है ना, बहुत साज तरीके होते हैं दोस्तों, आफरिका में जो तरीका आजमाया जाता है, मैं आपको बता ही देता हूं इसमें, आफरिका में जो तरीका आजमाया जाता है, यहाँ पे manned aircraft भेजे जाते हैं, यहाँ पे देखे यह होगा, aerial survey किया जाता है, ठीक है न, aerial survey क्या होता है, यह बहुत common survey होता है, कि यहाँ पे aircraft, manned drones हो गए, अब तो drones आ गए है, ठीक है, तो aerial counts किया जाता है, हवा से यहाँ पे हांतियों को गिना जाता है, तो उसमें problem क क्या होती है, उसमें बहुत सारे elephants से जो है, वो छूट जाते है, साथी साथ, रात में accurate picture नहीं आती है, जो observers होते है, जो aircraft पे बैठे होते है, वो exhaust हो जाते हो, जब आप ठक जाएंगे, तो आपका काम अच्छे से हो ही नहीं पाएगा, poor visibility होती है, ठीक है, और कई बार biasness भी होती है, क्या होता है, 100 elephant है, मालो, जंगल में, 80 दिखा दो, 20 elephant का क्या, मार के बेचाएंगे, कैसे, जो poachers होते हैं, सीधा foresters से संपर्क करते हैं, बोलते हैं, यार, पैसा दो, हाथी के दात लेंगे, 5 लाग, तुमारा, 5 लाग मेरा, और authorities को कम दिखाओ, simple, तो 100 elephant में 80 हो है, तो human intervention जब होगा, तो इसी तरीके के result आएगे, तो इसलिए biasness भी हमने देखी है, best का है, satellite से measure कर लो, satellite से count कर लो, कोई आपको problem होनी ही नहीं है, तो इसलिए ये counting बड़ी important है, इस तरीके के count, इस तरीके से count किया गया है, ठीके, यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकत यह original है मेरा, इसलिए मैं subscriber count बताता रहे, तो इक मेरा fake channel भी चल रहा है, मुझे कोई problem नहीं है fake channel से, मतलब ठीक है, वो भी knowledge दे रहे है, सच मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बस मुझे यह लगता है कि कुछ ऐसा वैसा वो लोग ना डाल दें, जो अब क्योंकि आगर म यहाँ पे बहुत सारे हाती रहते हैं, तो satellite imagery का use किया है, अभी आपने देखा न, satellite imagery, मैंने फिर से दिखा देता हूँ, इस तरीके से, satellite imagery का use किया है, ground presence of elephants कितना है, इसमें accurate हमको पता लगता है, अगर 100 है तो 100 ही पता लगेंगे, तो यह जो highest resolution satellite imagery है, currently available, it is known as world view 3, यह याद हजार elephants का data set इनों ने बनाया है, और उसके बादे CNN, convolutional neural network में यह डालेंगे, और उसके बाद, they will, अब देखे, they will compare the result to human performance, हमने तो 1000 elephants से 1000 का data निकाल लिया, 1000 elephant बता दिये, आपने कितना बताया, इंसानों ने कितना बताया, जब aerial view लेते थे, लोग survey होता थे, तो आप कितना बताते थे, compare होगा यह, अब यह पहली study नहीं है, 2002 में दोस्तों, ऐसी study हुई थी, जब geographical information system technology ने, यह दिखाया था, कि किस तरीके से यह Asian elephants को conserve कर सकते हैं, through satellite, और उसके बाद, scientist ने, first satellite tracking project Asian elephants का मियानमार में launch भी किया था, तो बहुत अच्छी टेकनीक है, सबको इस तरीके स यह जो satellite काम को फाइदा लेना चाहिए, और इस तरीके की टेकनीक हर किसी को अपनानी चाहिए, in fact, elephants के लिए नहीं, जो भी endangered species है, उन सब के लिए, बहुत फाइदा होगा, तो I hope the lecture आपको अच्छा लगा होगा, खुछ रहे यह पर तो यह दिख सिद्दान तक नहीं होता ह हागी क्ते अच्छा लागी को sway चाहिए, और विए